इस वीडियो में हम इंसर्ट एपीआई को सीखने वाले हैं। उसके लिए हम एक पोस्ट एपीआई को इम्प्लीमेंट करना पड़ेगा, जिसके थ्रू हम हमारे मूवीज़ के रिसोर्सेज को लेंगे और Nodejs के थ्रू MongoDB में इंसर्ट करेंगे। उसके लिए हम यहाँ पर लिखेंगे app dot post API. Post क्योंकि हम एक पोस्ट मेथड को सेंड करने वाले हैं जिसके थ्रू हम रिसोर्सेज को क्रिएट करते हैं, और इसके अंदर हम यहाँ पर सिंगल कोट, now resource का नेम सो मूवीज, एंड यहाँ पर हम लेंगे request and response as a callback function. Okay, now we will wrap this function using try and catch block. हम यहाँ पर ट्राई एंड कैच ब्लॉक को लिखते हैं ताकि हम हमारे कोड को एरर प्रूफ बनाए। देखिए, यदि कुछ भी इंसर्शन करते वक्त कोई एरर आती है तो हम इस, इसे कैच ब्लॉक में सेंड करेंगे और कैच ब्लॉक के अंदर से हम एक जेनरिक रिस्पॉन्स भेजना चाहेंगे कि इंटरनल सर्वर एरर, यदि इसमें कुछ भी एरर आती है तो यहाँ पे इसे कैच करके इसे क्लाइंट की तरफ भेज देंगे। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, जो क्लाइंट की तरफ से बॉडी आने वाली है, रिक्वेस्ट बॉडी, देखिए मैं आपको पहले दिखा देता हूँ कि हम क्या भेजने वाले हैं। देखिए, हम एक पोस्ट रिक्वेस्ट को क्रिएट करने वाले हैं जिसकी मेथड पोस्ट होने वाली है, उसका यूआरएल पाथ मूवीज होगा और उसके अंदर हम बॉडी, रिक्वेस्ट बॉडी में जेसन को भेजने वाले। देखिए name, genres, release date, producer, इस तरह के डेटा को भेजने वाले हैं। सो हम इस तरह के जो डेटा है रिक्वेस्ट बॉडी को एक्सेप्ट करेंगे, रिक्वेस्ट डॉट बॉडी, देखिए रिक्वेस्ट डॉट बॉडी, एंड आपको ये ध्यान रखना है कि जैसे हम इसे रिक्वेस्ट डॉट बॉडी को रिसीव करेंगे क्लाइंट की तरफ से, तो उसके लिए हमें हमारे एक्सप्रेस सर्वर में एक मिडिलवेयर को इंसर्ट करना जरूरी है, जिसका जिसे हम ऐप डॉट यूज मिडिलवेयर में लिखते हैं, जिसमें लिखेंगे एक्सप्रेस डॉट जेसन मेथड। ये एक्सप्रेस डॉट जेसन मेथड हमें लिखना बहुत जरूरी है क्योंकि हमारी जो पोस्ट एपीआई होगी या पुट एपीआई होगी जिसमें हम रिक्वेस्ट बॉडी को एक्सेप्ट करेंगे हमारे एक्सप्रेस सर्वर में, तो उसके अंदर ये जेसन रिक्वेस्ट को लेने में हेल्प करता है और पास करने में हेल्प करता है। तो जब तक हम ये एक्सप्रेस डॉट जेसन को नहीं लिखेंगे, क्लाइंट की तरफ से हमारी रिक्वेस्ट डॉट बॉडी आ नहीं सकती। तो देखिए ये हेल्प करता है रिक्वेस्ट डॉट बॉडी को लेने के लिए। तो हमने यहाँ पर रिक्वेस्ट डॉट बॉडी लिखा, तो जब तक हम वो मिडिलवेयर फंक्शन नहीं लिखेंगे रिक्वेस्ट डॉट बॉडी में डेटा नहीं आएगा। उसके बाद हम लिखेंगे यहाँ पर रिजल्ट को, रिजल्ट में जब भी डेटा इंसर्ट हो जाएगा तो उसे, उसका जो भी रिजल्ट आएगा उसे रिजल्ट वेरिएबल में लिखेंगे। एंड यहाँ पर लिखेंगे await, await D B dot collection. So हमें कौन सा कलेक्शन है यहाँ पर, मूवीज कलेक्शन, मूवीज डॉट हमें इसमें इंसर्ट करना है। इंसर्ट कितने करना है, इंसर्ट ओनली वन डॉक्यूमेंट। वो हमें कौन सा डॉक्यूमेंट करना है, हमें बॉडी को इंसर्ट करना है, क्योंकि बॉडी में आप हमने पहले ही जेसन स्ट्रक्चर को प्रिपेयर कर दिया, तो इस तरह के जो भी मूवी का स्ट्रक्चर आएगा वो उसे इंसर्ट करेगा। और देखिए यहाँ पर आप ये जो रिटर्न कर रहा है ये प्रॉमिस रिटर्न कर रहा है, तो इसे हम अवेट के थ्रू रिजॉल्व करना चाहते हैं, लेकिन अवेट लिखते हैं तो उसकी डेफिनेशन में हमें असिंक लिखना होना जरूरी है, और इसे हमने सेव कर दिया। जो भी इसका रिजल्ट आएगा यहाँ पर एक्नॉलेज ट्रू एंड आईडी आना आएगी, और वो ऑब्जेक्ट इस वेरिएबल में स्टोर होगा। उसके बाद हमें इसमें लिखेंगे रिस्पॉन्स डॉट स्टेटस और इसमें लिखेंगे 201। हम 201 इसलिए लिख रहे हैं क्योंकि हम यहाँ पर रिसोर्स को database में क्रिएट कर रहे हैं। जब भी हम रिसोर्स को क्रिएट करते हैं तो 201 स्टेटस कोड को क्लाइंट को सेंड करते हैं। और यहाँ पर हम लिखेंगे जेसन। अब यहाँ से जेसन पास करेंगे, जो भी सर्वर की तरफ से या हम बोल सकते हैं MongoDB की तरफ से रिस्पॉन्स आएगा, इसमें आएगा रिस्पॉन्स एक्नॉलेज ट्रू एंड उसकी रिसोर्स आईडी। सो हमने यहाँ पर सेव कर दिया। सेव करने के बाद हम चलते हैं हमारे पोस्टमैन पर। पोस्टमैन पे देखिए हमारी लोकल होस्ट मूवीज एंड यहाँ पर हमने इसका पेलोड दिया एंड मेथड है पोस्ट। इसको सेंड करेंगे। जैसे ही सेंड करें देखिए acknowledge true and inserted ID, मतलब जो MongoDB ने ऑटोमेटिक आईडी क्रिएट किया वो हमारे रिस्पॉन्स में आ गई। आप देख सकते हैं इसका स्टेटस कोड 201 है। अब हम इसको देखते हैं कि ये रिसोर्स हमारे database में क्रिएट हुआ है या नहीं। तो उसके लिए हमारे पास हमने पहले एपीआई इंप्लीमेंट करे गेट मूवी बाय आईडी, उसको कॉल कर सकते हैं। देखिए गेट मूवी बाय आईडी। सो आपने इसको देखा, देखिए यहाँ पर जो हमने रिसोर्स को इंसर्ट किया था वो यहाँ पर आ, आ चुका है। So that's it in this video. Thank you very much. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।